Sandeep Agarmor tutorial पर हम आपको इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस की रिपेयरिंग सिखाते हैं। हमारे वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को फ्री में सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के लिए लाल सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें। नए वीडियोस की जानकारी के लिए बेल पर क्लिक करें, ऑल को सिलेक्ट करें और ओके दबाएँ।
Hello friends, Sandeep Agarmor tutorial में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, पिछले video में हमने जाना कि सुरक्षा संकेत क्या होते हैं और किस तरह से उन्हें बनाया जाता है और किस सूचना को वो हमें बताते हैं। अलग-अलग सिंबल होते हैं, उन्हें अलग-अलग कलर के द्वारा, अलग-अलग आकृति के सिंबल के द्वारा उन्हें दर्शाया जाता है। तो यह सब हम लोग पिछले video में जान चुके हैं। दोस्तों, एक अन्य लेक्चर में हमने जाना था कि सुरक्षा सावधानियां क्या-क्या होती है और दुर्घटनाओं से बचने के लिए किन-किन सुरक्षा सावधानियों का पालन करना चाहिए। लेकिन दोस्तों, हम लोग जानते हैं कि इलेक्ट्रिकल वर्कशॉप्स जो होती हैं या इलेक्ट्रिकल का कार्य एक अत्यंत संवेदनशील कार्य होता है। थोड़ी सी भी लापरवाही के कारण बड़ी दुर्घटना हो सकती है। कई बार दोस्तों, सुरक्षा सावधानियों का अनुपालन करने के बाद भी दुर्घटना हो जाती है। तो दोस्तों, इस लेक्चर में हम लोग जानेंगे कि जो विद्युत दुर्घटनाएं हैं, मुख्य रूप से जैसे electric shock है, vidhut jhatka, तो vidhut jhatka क्या होता है, electric shock क्या होता है, यह इस video में हम जानेंगे। उसके कारण क्या होते हैं और electric shock के कारण क्या-क्या शारीरिक क्षतियां व्यक्ति को हो सकती है। साथ ही साथ यदि कोई व्यक्ति किसी इलेक्ट्रिकल लाइव वायर के संपर्क में आ जाता है या उसे vidhut jhatka लग जाता है तो उसे क्या प्राथमिक उपचार हम लोग कर सकते हैं, उसे क्या first aid हमें देना चाहिए, यह सभी हम इस video में जानेंगे। तो आइए दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं कि आखिर vidhut jhatka क्या होता है, electric shock. Vidhut jhatka आज का हमारा पहला टॉपिक है vidhut jhatka या electric shock. ठीक है दोस्तों, सामान्यतः 90 वोल्ट्स तक की इलेक्ट्रिसिटी पर यदि हम लोग संपर्क में आ जाएं तो हमें किसी भी प्रकार का vidhut jhatka नहीं लगता है, या इतना सूक्ष्म झटका लगता है कि जो हमें पता भी नहीं चलता। लेकिन यदि कोई व्यक्ति 90 वोल्ट्स से अधिक की विद्युत सप्लाई के संपर्क में आ जाता है तो उसे एक झटके का अनुभव होता है। ठीक है, इसी झटके को हम लोग vidhut jhatka कहते हैं या electric shock कहते हैं। दोस्तों, इसका कारण जो है, इसका कारण यह है कि हमारे शरीर में आप लोग जानते हैं कि पूरे शरीर में ब्लड का सर्कुलेशन होता रहता है, रक्त जो है वह पूरे शरीर में संचार करता रहता है, प्रवाह करते रहता है। तो दोस्तों यह जो रक्त की गति है और विद्युत धारा की जो गति है, ये दोनों आपस में इनका सामंजस्य नहीं हो पाता, यानी कि इनमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस होने के कारण हमें एक झटके का अनुभव होता है। दोस्तों विद्युत धारा की जो गति होती है वह इलेक्ट्रॉन के प्रवाह के कारण होती है और विद्युत धारा की जो गति है वह प्रकाश की गति के बराबर होती है। प्रकाश की गति आप सभी को पता होगा कि तीन गुणित दस की घात आठ मीटर पर सेकंड होती है, यानी कि लगभग तीस करोड़ किलोमीटर पर सेकंड। ठीक है, मतलब दोस्तों कि ये इतनी ज़्यादा गति है कि यदि कोई व्यक्ति इस गति से यदि मान लीजिए पृथ्वी के चक्कर लगाए तो वह एक सेकंड में सात राउंड पृथ्वी के लगा सकता है, उसके सात परिक्रमा कर सकता है, है ना। तो विद्युत धारा की जो गति है वह काफ़ी ज़्यादा होती है, है ना। और यह गति हमारे शरीर में जो रक्त रक्त प्रवाह हो रहा है उस गति से बहुत तेज होती है, इस कारण से हमें एक झटके का अनुभव होता है। ठीक दोस्तों, यही कारण है कि ज़्यादातर यूरोपीय देशों में सप्लाई वोल्टेज का मान 110 वोल्ट रखा जाता है। साथ ही साथ कुछ जलयानों में या पनडुब्बियों में, जिन्हें सबमरीन्स भी कहते हैं, सबमरीन में, इसके अलावा जो जलयान हैं, जलयान वायुयान, इनमें भी विद्युत सप्लाई का मान जो है वह 110 वोल्ट रखा जाता है, ताकि यदि कोई व्यक्ति किसी कारणवश किसी इलेक्ट्रिकल सप्लाई के संपर्क में आ भी जाए, लाइव वायर के संपर्क में यदि आ भी जाए तो उसे ज़्यादा गंभीर झटका ना लगे। ठीक है, जैसा कि हम लोग जानते हैं कि 90 वोल्ट से ऊपर झटका तो लगेगा, है ना, लेकिन चूंकि हमने 110 वोल्ट जो है सप्लाई वोल्ट यदि रखा तो जो झटका लगेगा उसका मान बहुत ही सूक्ष्म होगा, इसलिए व्यक्ति को गंभीर झटका नहीं लगेगा। ठीक है, अब दोस्तों आइए हम लोग नेक्स्ट टॉपिक पर जाते हैं। अब जैसे मान लीजिए यदि विद्युत झटका लग भी जाता है किसी व्यक्ति को, है ना, तो इस विद्युत झटके के कुछ शारीरिक नुकसान नुकसान हो सकते हैं। तो देखते हैं विद्युत झटके के क्या-क्या शारीरिक नुकसान हो सकते हैं। विद्युत झटके के नुकसान, ठीक है, विद्युत झटके के शारीरिक नुकसान।
तो दोस्तों देखिए, विद्युत झटके के यदि कोई व्यक्ति संपर्क में आ जाता है, किसी व्यक्ति को विद्युत झटका लग जाता है तो वह बेहोश हो सकता है, मूर्छित हो सकता है। नंबर वे वन नुकसान होगा कि वह मूर्छित हो सकता है, ठीक है। इसके अलावा व्यक्ति के शरीर पर छाले पड़ सकते हैं, ठीक है। आप लोग पॉइंट वाइज नोट करते जाएं कि सबसे पहले व्यक्ति मूर्छित हो सकता है, यानी कि बेहोश हो सकता है। यदि झटका व्यक्ति को लग जाता है, इलेक्ट्रिकल शॉक लग जाता है, तो वह बेहोश हो सकता है। इसके अलावा जैसा कि मैंने बताया, सेकंड नुकसान है कि उसके शरीर पर छाले पड़ सकते हैं, ठीक है। साथ ही साथ यदि मान लीजिए जिस हिस्से पर वह विद्युत संपर्क में आए, जैसे हाथ वगैरह लगाता है, तो वहां पर रक्त प्रवाह हो सकता है, ब्लड निकल सकता है वहां से, ठीक है। शरीर का कोई भाग जल सकता है, है ना। साथ ही साथ व्यक्ति की श्वास लेने में रुकावट हो सकती है या उसकी हृदय गति रुकने से मौत भी हो सकती है, ठीक है। तो आप लोग सभी ये जो मैंने नुकसान बताए हैं इनको पॉइंट वाइज जो है आप लोग नोट कर सकते हैं, ठीक है। ये सारे नुकसान जो है यदि व्यक्ति विद्युत धारा के संपर्क में आ जाता है या इलेक्ट्रिक लाइन के संपर्क में आ जाता है तो उसे ये सारी शारीरिक क्षतियाँ जो मैंने अभी बताई आपको वह हो सकती है, तो आप लोग इन्हें ध्यान रखें। अब दोस्तों मान लीजिए जैसे कोई व्यक्ति विद्युत धारा के संपर्क में आ गया है, किसी लाइव वायर को उसने छू लिया है, तब हमें उसे किस तरह से छुड़ाना है यह भी हमें जानकारी होना आवश्यक है, ठीक है। तो आइए दोस्तों अब हम लोग जानते हैं कि किस विद्युत धारा के संपर्क में आए व्यक्ति को किस तरह से हम लोग छुड़ा सकते हैं। यह हमारा अगला टॉपिक है, नेक्स्ट टॉपिक है विद्युत सप्लाई के संपर्क से व्यक्ति को छुड़ाना, ठीक है। दोस्तों यदि मान लीजिए कोई व्यक्ति विद्युत धारा के संपर्क में आ जाता है तो आप डायरेक्ट ही उसे हाथों से पकड़ कर गए नहीं छुड़ा सकते। क्यों नहीं छुड़ा सकते? क्योंकि यदि आप मान लीजिए डायरेक्ट ही उसे हाथों से पकड़ के खींचेंगे तो आपके शरीर में भी विद्युत धारा का प्रवाह स्थापित हो जाएगा और आप भी विद्युत झटका के शिकार हो जाएंगे, ठीक है। तो इसीलिए हमें कुछ नियमों का पालन करते हुए व्यक्ति को विद्युत धारा से संपर्क से छुड़ाना होता है, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहली बात जो आप लोग ध्यान में रखेंगे वह होती है कि यदि मान लीजिए कोई व्यक्ति विद्युत धारा के संपर्क में आ जाता है तो आप सबसे पहले कोशिश करें कि जिस मशीन के वह संपर्क में आया है, जिस मशीन में धारा प्रवाह के वह संपर्क में आया है, तो आप उस मशीन का जो सप्लाई स्विच है उसे बंद कर दें। ठीक है, यदि मान लीजिए सप्लाई स्विच को बंद करना संभव नहीं हो पाता है तो आप सप्लाई का जो मेन स्विच होता है, किसी भी इंस्टीट्यूट में, किसी भी संस्थान में जो सब स्टेशन से या जो हमारी डिस्ट्रीब्यूशन लाइन होती है जहाँ से सबसे पहले बिजली आती है, इलेक्ट्रिक मीटर यहाँ पर लगाया जाता है, वहाँ एक मेन स्विच होता है। तो आप सबसे पहले उस मेन स्विच को बंद कर दें। मेन स्विच को बंद कर देंगे तो विद्युत धारा का प्रवाह बंद हो जाएगा और आप व्यक्ति को आसानी से विद्युत संपर्क से छुड़ा सकते हैं। लेकिन यदि मान लीजिए मेन स्विच भी बंद करना संभव नहीं है, ऐसी स्थिति में आप किसी कुचालक पदार्थ की सहायता से, जैसे कि किसी रबर की चटाई पर खड़े हो जाएं, रबड़ के जूते पहने या लकड़ी के टेबल पर चढ़ कर के आप किसी लकड़ी के डंडे की सहायता से व्यक्ति को छुड़ाएं। लेकिन इसमें हमें ध्यान रखना चाहिए दोस्तों कि लकड़ी के डंडे से छुड़ाते समय व्यक्ति के शरीर पर आप लोग प्रहार ना करें या उसे ज़्यादा झटके से आप उसे विद्युत बिजली से ना छुड़ाएं, ताकि कि ताकि ऐसा ना हो कि वह गिर करके और ज़मीन पर मूर्छित हो जाए और या उसे ज़मीन पर गिर करके चोट लग जाए। ठीक है, तो दोस्तों यह सारी बातें हमें व्यक्ति को विद्युत धारा के संपर्क से छुड़ाते समय ध्यान में रखना चाहिए। ठीक है, आइए अब हम लोग नेक्स्ट टॉपिक पर चलते हैं। यदि मान लीजिए कोई व्यक्ति विद्युत धारा के संपर्क में आ गया है, आपने उसे विद्युत धारा के संपर्क से छुड़ा लिया है, अब इसके बाद आपको कुछ first aid करना होता है। ठीक है, कुछ उसे प्राथमिक उपचार देना होता है। ठीक है, तो दोस्तों आइए हम लोग जानते हैं कि प्राथमिक उपचार क्या होता है। देखिए, व्यक्ति को डॉक्टर के आने से पूर्व जो ट्रीटमेंट हम लोग करते हैं, जो उपचार व्यक्ति को देते हैं, वह प्राथमिक उपचार कहलाता है। ठीक है, अब जैसे मान लीजिए कोई व्यक्ति विद्युत संपर्क में आ गया है, तो प्राथमिक उपचार के रूप में आप लोग क्या कर सकते हैं। सबसे पहला काम हमारा होता है कि व्यक्ति के चारों ओर यदि भीड़ जमा हो गई है, भीड़ एकत्रित हो गई है, तो उसके चारों ओर से हम लोग भीड़ को हटा दें, ताकि जो स्वच्छ वायु है, वायु का निर्वाह निर, निर्विरोध प्रवाह जो है वह होता रहे। ठीक है, दूसरी बात ध्यान रखना है हमको कि यदि मान लीजिए व्यक्ति के मुंह में तंबाकू गुटखा है या नकली दांत इत्यादि है, तो इन्हें आप लोग बाहर निकाल दें, क्योंकि इनके कारण भी व्यक्ति को सांस लेने में दिक्कत हो सकती है। ठीक है, इसके अलावा दोस्तों यदि मान लीजिए व्यक्ति के शरीर में छाले पड़ जाते हैं तो उसे आप लोग पलंग इत्यादि पर लेटा दें और जैसे छाती पर यदि छाले हैं तो उसे कमर के बल लेटाना है और यदि कमर पर छाले हैं तो उसे आप लोग छाती के बल लेटा दें, ठीक है। साथ ही साथ दोस्तों यदि छाले हैं तो उन पर आप लोग कपड़ा इत्यादि ढक दें, कागज़ वगैरह रख दें ताकि उस पर मच्छर मक्खियां ना बैठें और जो व्यक्ति है उसके शरीर में कोई बीमारियां ना फैल सके, ठीक है। इसके बाद आपको ध्यान रखना है दोस्तों कि यदि मान लीजिए व्यक्ति को ऐसे कमरे में रखा गया है जहां पर खिड़कियां वगैरह हैं और वह खिड़कियां यदि बंद हैं तो आप लोग उन खिड़कियों को खोल दें, ठीक है। खिड़कियों को खोलने से भी जो बाहर की हवा है वह कमरे के अंदर आ सकेगी, ठीक है। साथ ही साथ यदि व्यक्ति को दोस्तों श्वास लेने में दिक्कत हो रही है तब हमें उसे kratrim swas देना होती है। तो दोस्तों नेक्स्ट टॉपिक में हम लोग जानेंगे कि kratrim swas की क्या-क्या विधियां होती हैं और उन्हें किस तरह से kratrim swas किस तरह से दी जाती है। तो दोस्तों आइए इस video में हमने क्या-क्या सीखा फिर से एक बार रिकेप कर लेते हैं। तो सबसे पहले हमने जाना कि vidhut jhatka क्या होता है, electrical shock क्या होता है, ठीक है। दोस्तों electrical shock के बारे में एक बात और बता दूं मैं आपको कि electrical shock के कारण किसी व्यक्ति को कितना शारीरिक नुकसान हो रहा है यह इस बात पर भी डिपेंड करता है कि वह व्यक्ति कितने वोल्ट्स की विद्युत धारा पर या कितने मान की विद्युत धारा पर कितने अधिक समय के लिए संपर्क में रहा। यदि मान लीजिए वह कम मान की विद्युत धारा है और उस पर कम समय तक ही संपर्क में रहा तो उसे कम शारीरिक क्षति होगी, है ना। लेकिन यदि वह काफी देर तक संपर्क में रहता है तो शारीरिक क्षति का मान जो है वह बढ़ जाता है, है ना। तो सबसे पहले हमने जाना कि vidhut jhatka क्या होता है। इसके बाद हम लोगों ने सीखा कि विद्युत झटके के कारण क्या-क्या नुकसान हो सकते हैं, ठीक है। अगला टॉपिक हमारा था कि विद्युत सप्लाई से व्यक्ति को किस तरह से छुड़ाया जाता है, है ना। उसके बाद दोस्तों सबसे आखिरी में अभी हमने डिस्कस किया कि प्राथमिक उपचार क्या होता है और विद्युत संपर्क में यदि कोई व्यक्ति आया हुआ है तो उसे डॉक्टर के आने से पूर्व आप क्या-क्या प्राथमिक उपचार के रूप में दे सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी यह electrician trade theory की वीडियो सीरीज पसंद आ रही होगी। दोस्तों, यदि आपको हमारे यह वीडियो पसंद आ रहे हैं तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। इन्हें लाइक करना ना भूलें और विद्यार्थियों का फ़ायदा हो सके इसीलिए वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल sandeep agarmor tutorial को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching and don't forget to subscribe Sandeep Agarmor tutorial.